हेलो पेरेंट्स, हेलो बच्चों, आज हम एक नए कॉन्सेप्ट के बारे में सीखेंगे, Clean and Dirty. आज का हमारा कॉन्सेप्ट है Clean and Dirty. Clean मतलब साफ, Clean मतलब साफ और डर्टी मतलब गंदा, डर्टी मतलब गंदा। तो चलो हम आज इसके बारे में सीखेंगे। देखिए आपके सामने ये दो चित्र है। चित्र में कौन दिख रहा है? ये दोनों लड़कियां हैं। देखिए एक ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, Clean मतलब साफ, और ये लड़की ने कैसे कपड़े पहने हैं? डर्टी मतलब गंदे कपड़े। जब भी हम बाहर से खेल के आते हैं तो हमारे कपड़े कैसे हो जाते हैं? गंदे, डर्टी। और हम जब भी उसको साफ करते हैं, साबुन लगा के धोते हैं तो कपड़े कैसे हो जाते हैं? Clean मतलब साफ। तो ये है Clean और ये है डर्टी, ये है Clean और ये है डर्टी। तो बच्चों अब हम तीन प्रश्न पूछेंगे। आज हमने कौन से कॉन्सेप्ट के बारे में बात की? Big and small, soft and hard, clean and dirty. हमारा दूसरा प्रश्न है, गंदे कपड़े साफ करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? ऑयल, साबुन या कलर? हमारा तीसरा प्रश्न है, इस चित्र में आपको कौन सा फ्रॉक अच्छा लगा? Clean या डर्टी या दोनों? Thank you.